नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों आज जिस स्टॉक के बारे में मैं बात करने वाला हूं, हालांकि इस स्टॉक को मैंने अपनी दो से तीन वीडियो में पहले भी कवर करा है एज अ Portfolio Pics. ये स्टॉक Chemical Sector का है एंड मुझे लगता है ये स्टॉक आने वाले समय में तूफानी रिटर्न्स आपको दे सकता है, मल्टी बैगर बनने की दम रखता है। देखिए स्टॉक का प्राइस कितना बढ़ रहा है इससे आप जज नहीं कर सकते कि मल्टी बैगर है या नहीं है। मार्केट कैप कंपनी का देखिए, क्योंकि कभी बहुत सारे स्टॉक्स स्प्लिट बोनस होने के बाद छोटे रह जाते हैं, लेकिन अगर उनका मार्केट कैप भाग रहा है that means they are multibagger, they are become multibagger. अभी एक चीज और मैं बोलना चाहूंगा दोस्तों आप सभी के साथ, ये स्टॉक आप इसके रिटर्न्स देखिए, इसकी प्रॉफिटेबिलिटी देखिए, इसका सब return on equity, return on capital employ, balance sheet, profit, सब कुछ मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले स्टॉक का नाम शेयर कर देता हूं, क्योंकि काफी सारे लोग फिर कहते हैं कि आपने तो नाम रिवील ही नहीं करा। तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो यार, ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड गाइस ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो please hit the like button. चलिए कर दिया होगा क्या आपने लाइक। स्टॉक का नाम मैं आप सभी के साथ सबसे पहले शेयर करता हूं। इस स्टॉक का नाम है ब्लैक रोज इंडस्ट्रीज। इस स्टॉक को मैंने आपके साथ एक दो बार पहले भी कवर करा है। 194 रुपीस का इसका भाव है, लेकिन ये दम रखता है कि बहुत बड़ा एक Chemical Share बनने की, क्योंकि इसका पास्ट तो ऐसा ही बताता है कि ये कंटिन्यू बहुत तेज ग्रो करने वाली कंपनी दिख रही है। और केमिकल के स्टॉक्स तो वैसे ही आपको पता है क्या तूफानी रिटर्न्स बना के देते हैं, जहां पे 2 लाख से लेकर 3 लाख परसेंट तक के रिटर्न्स भी बने हैं। इस स्टॉक ने एक साल में कुछ रिटर्न नहीं दिए, कंसोलिडेशन ही कंसोलिडेशन के मोड में ही चल रहा है। लेकिन 2 साल की बात करूं तो यहां पे 50% के रिटर्न है, जो कि मुझे लगता है अच्छे होते हैं। लेकिन थोड़ा चार्ट बड़ा करेंगे तो असली कहानी सामने आएगी। 5 साल की बात करें तो 600% के रिटर्न, यानी पर ईयर आपको 100% से ज्यादा रिटर्न हो गए हैं अब। तो कंपाउंडिंग की पावर स्टॉक ने आपको, मतलब ये स्टॉक चलता किस तरीके से वो मैं समझाने की कोशिश करता हूं। अगर आप इसका चार्ट खोलेंगे ना तो आपको दिखेगा, देखिए इस तरीके से सेम जगह, मतलब यहीं पे कंसोलिडेट करता रहेगा, एकदम से डबल हो जाएगा, फिर कंसोलिडेट, फिर डबल, इस तरीके से ये स्टॉक चलता है। जैसे सीढ़ी स्टेयर्स होती है ना, स्टेयर्स की शेप में आपको इसकी मूवमेंट दिखेगी, ठीक है। बड़े समय की और बात करें, और समय बढ़ा दूं, 10 साल का कर दूं तो 10 साल में इस स्टॉक ने आपको 3000% के रिटर्न बनाए हैं। मतलब समझ रहे हो, हर साल आपका 1 लाख 3 लाख हो गया है, 3 लाख का 9 लाख, इस तरीके से इस स्टॉक ने आपको पैसा बना के दिया है। लाइफ टाइम की बात करूं तो 2002 से ये कंपनी लिस्टेड दिख रही है एंड वहां से स्टॉक ने 51,700% के रिटर्न्स बना के दिए हैं। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं ये आगे चल के कंपनी बड़ा मल्टी बैगर बन सकती है, क्योंकि ऑलरेडी है। इस स्टॉक का भाव लगभग 30 पैसे का था 2002 में और आज ये स्टॉक 194 पे ट्रेड कर रहा है। और इसका 52 वीक हाई की अगर मैं आपको बताऊं दोस्तों तो लगभग 220 के पास का है। चलिए अब इसके थोड़े से बैलेंस शीट और फाइनेंशियल्स देखने की कोशिश करते हैं कि कैसे दिख रहे हैं, क्योंकि भाई मैं तो काफी बुलिश होता हुआ दिख रहा हूं। इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं रिकमेंडेशन है आपके लिए बाइंग की, वो मैं आगे बताऊंगा किस हिसाब से आपको खरीदना है। कंपनी का मार्केट कैप अभी भी 1000 करोड़ से कम का है, 990 करोड़ का मार्केट कैप है। अब जितनी भी कंपनीज होती हैं वो ज़्यादातर धीरे धीरे ही स्टार्ट करती हैं, लेकिन बड़ा बन जाती हैं और पता भी नहीं चलता है। देखिए ये कंपनी अभी तो 1000 करोड़ की भी नहीं है, लेकिन 10,000 करोड़ की होने का दम रखती है और 1 लाख करोड़ के भी होने का दम रखती है ये कंपनी, ठीक है। तो आप इतना समझ लीजिए। स्टॉक का 52 वीक हाई 240 रुपीस का है, 52 वीक लो 165 का है, ऑलमोस्ट आपको अच्छे लेवल्स पे मिल रहा है, आप कह सकते हैं। बुक वैल्यू पर शेयर इसकी 13 रुपए की है मात्र, यानी कि बहुत महंगा ट्रेड कर रहा है आप कह सकते हैं। ये एक छोटा सा ये 1000 करोड़ वाली कंपनी 15 टाइम की बुक वैल्यू पे ट्रेड कर रही है। दैट मींस मार्केट इस स्टॉक को रिस्पेक्ट दे रहा है। मतलब कि जब इतने हायर मार्केट ऐसी जगह है ना, असली औकात अगर किसी की दिखानी हो किसी कंपनी को तो शेयर मार्केट में लाके छोड़ दो, वो बता देंगे यहाँ पे कि किस हिसाब से पिटाई पड़ती है और अगर आप में काबिलियत है, वैल्यू है, तो आपको किस हिसाब से आसमान छूते हैं। तो यहाँ 15 की बुक वैल्यू पे अगर ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, दैट मींस मार्केट रिस्पेक्ट दे रही है इस कंपनी को। चलिए आगे बढ़ते हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी 40% का है, यही तो कारण है कि मार्केट इसे वैल्यू दे रहा है। Return on equity, return on capital employ 44.4% का है, तो बहुत तगड़ा दिख रहा है। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं इस स्टॉक में। अच्छी चीजें क्या है, company has delivered good profit growth of 45.2% के अगर ओवर लास्ट 5 ईयर, तो बहुत अच्छा है। और track record return on equity का भी 3 साल का 37 से ज्यादा है, तो ये अच्छा दिख रहा है कहीं ना कहीं। स्टॉक इज ट्रेडिंग 14.7 की प्राइस टू बुक वैल्यू, तो ये गलत है, थोड़ा महंगा दिख रहा है, बस एक यही चीज मुझे खराब दिख रही है। चलिए अब इस स्टॉक के प्रॉफिट पे आते हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर पहले आपको बताऊं या डायरेक्ट ईयर ऑन ईयर की बात करें, क्योंकि हम लोग लंबे समय के लिए ले रहे हैं तो मुझे लगता है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करनी चाहिए। सेल्स देख लेते हैं सबसे पहले, पिछले 4 साल से कंपेयर करता हूं 2019 से, ठीक है। उससे पहले तो इस कंपनी में पैट हमेशा डबल ही होता चला गया था, तो वो छोड़ देते हैं, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं ईजी वे में। 2019 में कंपनी की सेल्स जो थी वो 300 करोड़ की थी, 2020 में 373 करोड़ की हो गई एंड 2021 में 380 करोड़ की, लगभग यहाँ पे जंप नहीं आया, लेकिन 2022 में 488 करोड़ की हो गई, फिर जंप आया, एक आध क्वार्टर हो जाता है यार, ठीक है। नेट प्रॉफिट 2019 में कंपनी का 14 करोड़ का था, 20 में 21 करोड़ का, 21 में 27 करोड़ का एंड 22 में अभी 32 करोड़ का हो चुका है। अर्निंग पर शेयर भी कंटिन्यू इंक्रीज हो रहा है, तो ये बहुत अच्छी है। ऑपरेटिंग मार्जिन नहीं क्लॉक करती है ये कंपनी, मार्जिन इसके बहुत कमजोर रहते हैं, 8%, 9%, 11% तो हायर एंड पे दिख रहा है मुझे इसका मार्जिन जो है, बाकी दो तीन चार परसेंट के मार्जिन क्लॉक करने वाली कंपनी है। तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम दिख रही है, मार्जिन को सेक्रीफाइस करती है यार ये कंपनी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो सारा का सारा माल प्रमोटर्स लेके बैठे हैं, 75% बचा हुआ दे दिया है पब्लिक को। तो ये कहानी है शेयर की ब्लैक रोज इंडस्ट्रीज। अगर आपको भी मेरी तरह लगता है कि ये स्टॉक आपको अच्छे रिटर्न्स दे सकता है, वैल्यूएशन महंगे हैं लेकिन आप झेल सकते हो अगर ये करेक्ट होता है तब भी, तो डेफिनेटली आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से इसमें एक एसआईपी कर सकते हो। मेरे हिसाब से बहुत अच्छा स्टॉक है ये। तो यदि मेरी वीडियो होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.